हर्याना के अंबाला जिला में पूरानी रंजिश के चलते 74 साल के बुज़ूर की हत्या कर दी गई वहीं हत्या का आरूपी भी घायल बताया जा रहा है जिसे उपचार के लिए सिविल अस्पताल अंबाला सिटी में भरती कराया गया है मामला पंजोकरा थाने के अंदरगत आने वाले काओं कानपूर ब्रामना का है बृतक की शिनाक्त हरीदत शर्मा के रूप में हुई है चानकारी के मताबिक हरीदत बच्चों को छोड़ने स्कूल जा रहा था आरूप है कि इस तोरान पडूसी रमेश शर्मा ने उसे धका दि किया है तो बात थोड़ी जर्वेश पाणी पड़ा रहा है और जनाके सोग्रा ज्यारत लंगया उकाम मैं लिए भाप पनी यह था उन्ने वहां पढ़का है दिया जी मगारे पढ़का यह गंदासीयं रंदेली काई कि एक ड़सी मारी मुदा हो पाँपा कि अजी देव लंबादार के सब्का देव जाह पाँपा जिए अधर सूचरा मिलने के बाद घटना स्थल पर पहुंची पट्वी चोकी पुलिस ने साक्षिद उटाए पुलिस परिजनों के बयान दर्ज करके आगामी कारवाई कर रही है पुलिस का कहना है कि मामले की जाँच के जा रही है जाँच के बाद आरोपियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी आज होस्पिटल सहजादपूर से एक रुका है था ब्रोड डैड का तो हम बोके पे होस्पिटल सहजादपूर पहुंचे वहाँ पे हरिदक शर्मा जी जो मरित्तक खालत में थे उनके बेटा है विकास इसकी स्टेटमेंट लीवी जो विकास ने अपनी स्टेटमेंट दी जिसके अंदर रमेश, दिवान्शू, मोहित और संजीव जो इसने बताया कि इन चारों ने मिलके इसके पीता के साथ लड़ाई जगड़ा किया और इसके पीता की हत्या किया है जिस पर हमने मुकदमा नंबर 200 दर्जिक्टर किया गया है अंडर सेक्शन 302 और हरिदत शर्मा जी का हमने सरकारी हस्पताल अम्वाला सहट से पोश्ट मटम करवा दिया है और जो डेट बोड़ी है वो परिजनों के हवाले कर दिया है और इसमें अभी जांच जारी है और इसके पास गोबर की कूर्डी है जो इनका विकासा कहना है कि रमेश कुमार कहीं बार इसमें गोबर गेट आए यहां पे जो हमारी जमीन है तो रमेश को कहीं बार हमने मना किया है घुपर डालने से लेकिन रमेश मनना नहीं जो आज सुबह इन सबी ने एक रंजीत रखते हुए मेरे पिता के साथ मार पिटाई करके और इसकी हथ्या करती अभी चांच जा रही है और इसमें जो मुल्जिम है जिनके एक लाफ खुबूत आएंगे उनको जल्दी अरेश्ट किया जाएगा अपने असपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पानी के लिए देखते रहें अमबाला ब्रेकिंग न्यूस हमें फीजबुक पर लाइक करें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एपल और एंड्रोइड मोबाइल फोन के प्ले स्टोर से हमारी एप अमबाल अब ब्रेकिंग न्यूस जाउन लोट करें